Hello dear students, welcome to Magnet Brains. मैं संचिता जैन आपकी एसएसटी एजुकेटर आज के सेशन में लेके आई हूँ आप सभी के लिए क्लास 9th स्टूडेंट्स के लिए सामाजिक विज्ञान में अर्थशास्त्र यानी कि Economics के चैप्टर नंबर 3 के NCERT Solutions. चैप्टर का नाम है भारत में खाद्य सुरक्षा यानी कि food security in india. ये चैप्टर मैं आपको कई सारे पार्ट्स में करा चुकी हूँ। उम्मीद है कि सारे पार्ट्स आपने देख लिए होंगे, सारे टॉपिक्स को आपने समझ लिया होगा। अब बारी आती है NCERT solutions की। तो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी और ज़्यादा से ज़्यादा आज के सेशन को आप सभी लाइक कर दें, शेयर कर दें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है आपको क्लास 6 से लेके क्लास 12 तक के सारे courses free of cost high quality education के साथ, फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ। जी हाँ, हम आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में प्रोवाइड कराते हैं। सीबीएसई बोर्ड के साथ साथ mp board, UP board, bihar board, Delhi board, Rajasthan board के सिलेबस को कवर कराया जाता है। काफी सारे स्पेशल कोर्सेज हैं जैसे कि वैदिक maths, crash course, spoken English और इतने सारे कोर्सेस आपको एक ही जगह एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराए जा रहे हैं। अगर आपको ई बुक्स री नोट्स की भी आवश्यकता है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दी गई है, वहां जाइए, क्लिक कीजिए और सारी चीजें प्राप्त कर लीजिए। चलिए तो शुरू करते हैं आज का ये सेशन आपके लाइक और शेयर के साथ। NCERT solutions class 9 economics chapter number 4 और ये है आज के सवाल। अभ्यास यानी कि एक्सरसाइज में पहला सवाल है। पहला सवाल क्या है? भारत में खाद्य सुरक्षा कैसे सुनिश्चित की जाती है? बताइए जरा, भारत में खाद्य सुरक्षा कैसे सुनिश्चित की जाती है? Food Security को आप कैसे बना के रखते हो भारत में? बता दो जल्दी से, बहुत आसान है और आसान होने के साथ साथ बहुत इंपॉर्टेंट है। कितनी अच्छी बात है कि जब कोई चीज आसान भी हो और इंपॉर्टेंट भी हो, ठीक है। तो जैसा कि हमारे चैप्टर का टाइटल है भारत में खाद्य सुरक्षा, तो सीधा सवाल पूछ रहा कि भारत में खाद्य सुरक्षा कैसे सुनिश्चित करी जाती है, कैसे हमारी भारत की सरकार के द्वारा भारत में खाद्य सुरक्षा को बना के रखा जाता है। देखा जाए, चलिए तो देखते हैं। भारत में खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए निम्नलिखित कदम उठाए गए हैं। पहला कदम है बफर स्टॉक का निर्माण। पहला काम क्या किया गया है? बफर स्टॉक को बनाया गया है। अब ये बफर स्टॉक होते क्या हैं? तो भैया ये होते हैं सरकार के बड़े-बड़े अनाज भंडार गृह, जहां सरकार किसानों से अनाज को खरीद कर बड़े-बड़े भंडार गृहों में स्टॉक करके रखती है, स्टोर करके रखती है, ताकि जब जरूरत हो तो उसका उपयोग किया जा सके। ठीक है, तो चलिए समझते हैं कि इस क्वेश्चन को हमें लिखना कैसे है। भारत में खाद्य सुरक्षा के लिए दो कदम उठाए हैं। पहला है बफर स्टॉक, ठीक है, तो भारत सरकार द्वारा खाद्य सुरक्षा की पूर्ति हेतु बफर स्टॉक का निर्माण किया गया है ताकि खाद्य सुरक्षा बना के रखी जा सके। जब एक जगह बहुत सारी क्वांटिटी में अनाज रखा होगा तो हमारे यहाँ, मतलब जब कभी भी आपदा आती है हमारे देश में, तो उस समय या जो हमारे गरीब परिवार हैं जो अनाज को खरीदने में सक्षम नहीं है, बाजार की कीमत पर अनाज को खरीदने में सक्षम नहीं है, तो उनको कम कीमत पर अनाज उपलब्ध करवाया जा सके। सिंपल सी बात है। तो क्या है बफर स्टॉक? सरकार द्वारा गेहूं और चावल का अधिप्राप्त भंडार है। अधिप्राप्त भंडार यानी कि अधिक प्राप्त भंडार है, ज्यादा से ज्यादा गेहूं एवं चावल का भंडार यहाँ पर रखा जाता है। फिर सरकार द्वारा खरीदा गया यह अनाज किसी आपदा के समय वितरित कर दिया जाता है। जब भी देश में कोई आपदा आती है, कोई संकट आता है, कोई परेशानी आती है, जब अनाज की कमी हो जाती है, तो सरकार द्वारा इस अनाज का उपयोग हमारे देश की जनता के लिए किया जाता है। फिर फिर क्या है, सरकार द्वारा इसका निर्माण कम कीमत पर समाज के गरीब वर्गों में अनाज के वितरण पर किया जाता है, अनाज के वितरण के लिए किया जाता है। जो बीपीएल परिवार हैं, बिलो पॉवर्टी लाइन यानी कि गरीबी रेखा से नीचे के जो व्यक्ति हैं, गरीबी रेखा से नीचे के जो व्यक्ति हैं, उनको कम कीमत पर उनको कम कीमत पर अनाज उपलब्ध करवाना सरकार का उद्देश्य होता है। तो बफर स्टॉक क्या होता है, किस लिए होता है बफर स्टॉक का उपयोग, ये बात आपको समझ में आई? अगर कोई भी डाउट हो तो जल्दी पूछिएगा, सारी चीजें आपको बताई जाएंगी, ठीक है। अब आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि आ, इतना ज़्यादा अनाज आता कैसे है कि भाई लोगों के लिए भी हो जाए और सरकार अपने पास सुरक्षित भी रख ले। तो भाई उसके लिए सरकार क्या करती है, एफसीआई के माध्यम से, फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया, इसके बारे में मैंने आपको चैप्टर में भी पढ़ाया था, ठीक है। एफसीआई क्या है, फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया यानी कि भारतीय खाद्य सुरक्षा निगम। क्या है, भारतीय खाद्य भारतीय खाद्य सुरक्षा निगम, ठीक है। इसके माध्यम से, ठीक है, ये सरकार का ही अंग है, तो इसके माध्यम से सरकार क्या करती है, सरकार किसानों से फसल को बोने से पहले ही एक निर्धारित कीमत तय कर देती है और उस कीमत पर food secure food corporation of India के माध्यम से भारतीय खाद्य भारतीय खाद्य सुरक्षा या भारतीय खाद्य निगम के माध्यम से, ठीक है, भारतीय खाद्य निगम के माध्यम से अनाज खरीदती है और अपने बड़े-बड़े अनाज के भंडार गृहों में सुरक्षित रखती है। अब इसके लिए क्या किया जाता है? इसके लिए किसानों को ज़्यादा उत्पादन के लिए प्रोत्साहित किया जाता है। देखो, मैंने अभी एक बात आपको बताई थी कि फसल को बोने से पहले ही सरकार किसानों के लिए उस पर्टिकुलर अनाज की कीमत तय कर देती है। अब किसान को ये पता है कि सरकार हमारी फसल को पकने के बाद इस कीमत पर खरीदेगी ही, यानी कि इस फसल की इतनी वैल्यू हमें मिलेगी ही। तो किसान क्या करते हैं, ज्यादा से ज्यादा उत्पादन करते हैं, ज्यादा से ज्यादा फसल को उगाते हैं तो उत्पादन बढ़ता है। और जिन राज्यों में ज्यादा उत्पादन होता है वास्तव में उन राज्यों से सरकार इस अनाज को खरीद लेती है। ऑलराइट, क्लियर है कंसेप्ट ये? भारतीय खाद्य निगम क्या है, भारतीय खाद्य निगम की भूमिका क्या है बफर स्टॉक में, बफर स्टॉक कैसे काम करता है, क्यों बफर स्टॉक के कंसेप्ट को अपनाया गया है, क्यों बफर स्टॉक को बनाया गया है, ये सारी बातें क्लियर हुई? क्या कहते हो बताइए जल्दी से, क्लियर है? चलिए अब देखें दूसरा पहलू क्या है इसका, भारत में खाद्य सुरक्षा को बनाए रखने के लिए सार्वजनिक वितरण प्रणाली यानी कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम पीडीएस कहते हैं। पीडीएस यानी कि public distribution system, public distribution system, ठीक है। अब देखें, भारतीय खाद्य निगम के द्वारा किसानों से प्राप्त अधिप्राप्त अनाज, ठीक है, समाज के गरीब वर्गों में, यहां पर आ गया भारतीय खाद्य निगम का नाम, फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया का नाम, एफसीआई का नाम। तो एफसीआई द्वारा किसानों से अधिप्राप्त अनाज समाज के गरीब वर्गों में राशन की दुकानों के माध्यम से वितरित किया जाता है, यानी कि डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है, जिसे सार्वजनिक वितरण प्रणाली यानी कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम कहा जाता है। और ये अनाज गरीबों को किस कीमत पर दिया जाता है? बाजार कीमत से कम कीमत पर दिया जाता है, बाजार कीमत से कम कीमत पर दिया जाता है। जी हाँ, क्लियर है बात। फिर हमारे देश में लगभग 5.5 लाख राशन की दुकानों में बाजार से कम दामों पर अनाज, चीनी तथा तेल आदि वितरित किया जाता है। ये सारी चीजें लोगों को, गरीब परिवारों को दी जाती हैं, ठीक है। तो इससे food security निश्चित हुई कि नहीं, यानी कि जो व्यक्ति इनसिक्योर हैं, असुरक्षित हैं, जिनको दो वक्त की रोटी नहीं मिल पाती है क्योंकि उनकी इनकम उतनी नहीं हो पाती है, उसके लिए सरकार ने उन्हें कम कीमत पर भोजन दिलाने की व्यवस्था करी है, अनाज दिलाने की, खाद्यान्न दिलाने की, चीनी दिलाने की, ईंधन दिलाने की व्यवस्था करी है। तो इससे उन लोगों के पास खाना रहेगा और भारत में खाद्य सुरक्षा बनी रहेगी, यानी कि भारत के हर एक व्यक्ति को दो वक्त का भोजन अच्छे से मिल पाएगा। क्लियर है? अब आपसे पूछा जाएगा अगर कि भारत में खाद्य सुरक्षा कैसे सुनिश्चित करी जाती है या भारत में खाद्य सुरक्षा के बारे में बताइए, तो आप ये दो बातें बता देंगे। एक है आपका बफर स्टॉक और एक है क्या, एक है आपका सार्वजनिक वितरण प्रणाली यानी कि public distribution system PDS. Alright, चलिए क्वेश्चन नंबर टू है, कौन से लोग खाद्य असुरक्षा से अधिक ग्रस्त हो सकते हैं? ऐसे कौन से लोग हैं जो खाद्य असुरक्षा से अधिक ग्रस्त हो सकते हैं, अधिक परेशान हो सकते हैं? देखें, चलिए, तो भारत में खाद्य और पोषण असुरक्षा से लोगों का एक बड़ा वर्ग पीड़ित है। ठीक है, बात हो रही है खाद्य सुरक्षा की। खाद्य सुरक्षा करने क्यों है? क्योंकि ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो खाद्य असुरक्षित हैं, यानी कि जिनको खाना नहीं मिल पाता है। तो आखिर वो लोग हैं कौन से, कौन सा ऐसा वर्ग है जो खाद्य सुरक्षा, खाद्य असुरक्षा से ज़्यादा प्रभावित है? ठीक है, तो भारत में खाद्य और पोषण असुरक्षा से लोगों का एक बड़ा वर्ग पीड़ित है। हालांकि सबसे अधिक प्रभावित समूह क्षेत्र निम्न है। सबसे ज्यादा इस चीज से कौन प्रभावित होता है? ठीक है, तो देखें, भूमिहीन और भूमिहीन गरीब परिवार, वे परिवार जिनकी स्वयं की भूमि नहीं है, भूमिहीन जिनके पास स्वयं की भूमि नहीं है। पारंपरिक कारीगर, अब स्वयं की भूमि नहीं है यानी कि वो खेती का काम खुद की जमीन पर नहीं कर सकते, खुद के खाने के लिए, खुद के परिवार के खाने के लिए अनाज का उत्पादन नहीं कर सकते। ठीक है, पारंपरिक कारीगर यानी कि जो पुराने कारीगर हैं जो हाथ से चीजों को बनाते थे, लेकिन अब उनकी जगह मशीनों ले, ले ली, जिससे उनका रोजगार छिन गया, जिससे उनका सामान नहीं बिक पाता है, तो उनके पास पैसा कितना आएगा, बहुत ही कम आएगा। ठीक है, पारंपरिक सेवाओं के प्रदाता, जो पुराने लोग हैं जो सेवाएं प्रदान करते थे, किस प्रकार की सेवाएं, जैसे कि आपने जजमानी व्यवस्था के बारे में पढ़ा होगा। जजमानी व्यवस्था क्या होती थी, ये प्राचीन भारत में प्रचलित थी और उसमें क्या होता था कि जैसे छोटे-छोटे काम करने वाले लोग हैं, जैसे कि कोई लकड़ी का काम करने वाला है जैसे हम बढ़ई कहते हैं, कोई जो है नाई है, बाल बनाने का काम करता है, तो ऐसे व्यक्ति क्या करते थे कि आ, वो एक किसी परिवार के लिए काम करते थे और ताउम्र यानी कि पूरी उम्र उनके लिए काम करते थे, उनकी जनरेशन भी उनके लिए काम करती थी। ठीक है, जैसे नाई की जनरेशन है तो नाई की पूरी जनरेशन एक किसी जजमान के यहाँ, जिनके यहाँ ये काम करते थे, जिनको अपनी सेवाएं देते थे, उनको जजमान कहा जाता था।
ठीक है, तो उनके यहाँ अपनी सर्विसेज देते थे और उसके बदले में इनको, यानी कि जो पारंपरिक रूप से सेवा देते हैं इनको, वो लोग जजमान लोग, वो परिवार इनको कुछ वस्तुएं दे देते थे। ठीक है, क्लियर हो रही है बात। जैसे कि कोई मजदूर किसी एक ही बड़े किसान के यहाँ काम कर रहा है तो उसको क्या दे दिया जाएगा, उसको थोड़ा सा कुछ अनाज दे दिया जाएगा, यानी कि कैश मनी नहीं दी जाती थी, कुछ सामान दिया जाता था। तो अब जो पारंपरिक सेवाओं के प्रदाता हैं उनको कैश मनी तो नहीं मिल रही, और अगर मिलेगी ही, मिलेगी भी तो बहुत नाम मात्र की। अब उनको या तो थोड़ा सा अनाज दे दिया, या जिसके यहाँ दूध होता है तो भैया एक लीटर दूध ले लो, ये ले लो, वो ले लो, हमारा ये काम छोटा मोटा आप करते रहो। तो अब भाई ये अपना जीवन कैसे चलाएंगे, अपने परिवार के लिए और खुद के लिए दो वक्त का भोजन कैसे जुटा पाएंगे? तो ये असुरक्षित हैं कि नहीं? बिल्कुल हैं। ठीक है, फिर छोटे स्वरोजगार वाले श्रमिक, छोटे छोटे श्रमिक या व्यक्ति या मजदूर जिनका खुद का एक रोजगार है लेकिन बहुत छोटा सा रोजगार है जिससे उन्हें पर्याप्त इनकम नहीं मिल पाती है। और भिखारियों सहित निराश्रित जो भिखारी हैं, और यहाँ पे देखो भैया एक स्पेशली मेंशन किया गया है ग्रामीण क्षेत्र के भिखारी। शहरी क्षेत्र के भिखारियों के तो आजकल भैया बंगले बने हुए हैं, धंधा बना लिया है। आप देखेंगे ना इनको तो ये आप बोलेंगे कोई भिखारी आपके पास शहरों में पैसा मांगने आता है, आप कहेंगे इनसे कि वो आपसे कहेंगे कि भाई पैसा दे दो, आप कहेंगे कि भाई हमारे पास कैश पैसा नहीं है, तो वो आपको पेटीएम का क्यूआर कोड दिखा देंगे मोबाइल में खोल के। ठीक है, इतने अमीर हैं। और आप देखेंगे आप कुछ भी अगर उन्हें सामान देते हैं, ठीक है, और शाम को आप वापस आते हैं तो देखेंगे उनके पास वो सामान नहीं रहेगा और वो फिर वैसे ही बैठे रहेंगे और अपना घर भरते जाते हैं। इवन इनकी कई मंजिला घर भी होते हैं। तो शहरी क्षेत्रों में तो भिखारियों ने अपना ये भीख मांगने का एक बिजनेस बना लिया है। जितना आप और हम नहीं कमाते होंगे उतना ये भिखारी कमाने लगे हैं। इसलिए यहाँ पर स्पेशली मेंशन किया गया है ग्रामीण क्षेत्रों के भिखारी, उनको ज़्यादा दिक्कत होती है वास्तव में। शहरी क्षेत्रों में अगर वा, वाकई में जो भिखारी है तो शहरों में इतने सारे लोग होते हैं, इतने सारे भीड़ होती है कि कहीं भी ये जाके बैठ जाएं तो इनको सिग्नल पर, मंदिरों में पैसा, खाना, सब कपड़े, सब कुछ मिलता जाता है। लेकिन ग्रामीण क्षेत्र में ऑलरेडी बेरोजगारी है, ऑलरेडी लोग गरीब हैं, लोगों के पास रोजगार नहीं है, तो वो भिखारियों को क्या ही दे पाएंगे, साधारण सी बात है। ठीक है, तो भिखारियों सहित निराश्रित, निराश्रित यानी कि जिनका कोई नहीं है, क्लियर हो रही है बात, तो ये ज्यादा असुरक्षित हैं। फिर फिर क्या है, मौसमी गतिविधियों में बीमार लोगों और अवैध मजदूर। मौसमी गतिविधियां शहरी क्षेत्रों में, जैसे कि हम बात करें कि किसी एक सीजन में किसी व्यक्ति को काम मिल जाता है लेकिन दूसरे सीजन में काम नहीं मिलता, चाहे शहरी क्षेत्र की बात हो चाहे ग्रामीण क्षेत्रों की बात हो। अब जैसे किसी शहरी क्षेत्रों की बात करें तो शहरों में उद्योग धंधे होते हैं, तो कोई उद्योग धंधे में एक बार प्रोडक्शन हो गया लेकिन उसकी डिमांड उतनी प्रोडक्ट की ज़्यादा नहीं है तो भाई मजदूरों को काम से निकाल दिया जाएगा। जब डिमांड होगी तब मजदूरों को काम पे बुलाया जाएगा, या फिर हर दिन मजदूर को काम कहीं नहीं मिल रहा है, फिर ग्रामीण क्षेत्र की बात करें तो ग्रामीण क्षेत्र में लोग किसमें काम में लगे रहते हैं? गांव में लोग खेती-बाड़ी के काम में लगे रहते हैं, ठीक है। तो खेती क्या है? एक मौसमी व्यवसाय है। एक बार फसल बो दी, तीन चार महीने इंतजार करना पड़ेगा, फिर फसल कटेगी। तो फसल बोने और कटने के समय तो रोजगार मिलेगा, लेकिन उसके बीच का जो समय है उसमें रोजगार नहीं मिलेगा। यानी कि यहाँ पर लोग किसका शिकार होंगे? किसका शिकार होंगे? मौसमी बेरोजगारी का शिकार होंगे। क्लियर? यहाँ पर क्या पनप जाएगी? मौसमी बेरोजगारी पनप जाएगी। फिर, फिर क्या आता है? एससी यानी कि शेड्यूल कास्ट, अनुसूचित जाति, एसटी यानी कि शेड्यूल ट्राइब्स, अनुसूचित जनजाति, और ओबीसी यानी कि अन्य पिछड़े वर्ग के लोग, जैसे समाज के पिछड़े वर्गों से संबंधित लोग हैं, जो समाज की मुख्य धारा में नहीं जुड़े हैं, जो सामाजिक और आर्थिक रूप से पिछड़े हुए लोग हैं, वे खाद्य सुरक्षा से सबसे ज्यादा प्रभावित होते हैं। ठीक है, तो ये सारी बातें आप बता देंगे अगर इस तरीके का सवाल आपसे पूछा जाए तो। तीन बातें आपको बता देनी है, तीन पॉइंट में बता देना है। क्लियर है कहानी? क्या कहते हो फिर बढ़ा जाए आगे? चलिए अब देखें, प्राकृतिक आपदाओं से प्रभावित लोग जिन्हें काम की तलाश में दूसरे क्षेत्रों में जाना पड़ता है। अब जैसे मान लो आप जिस क्षेत्र में रह रहे हो उस क्षेत्र में भूकंप आ जाए, सुनामी आ जाए, बाढ़ आ जाए, सूखा पड़ जाए, फसल ही ना मिले, खाने को ना मिले, भूकंप आ जाए, सब कुछ तहस नहस हो गया, बाढ़ आ गई, सब कुछ डूब गया, आपके पास कुछ नहीं बचा, उस जगह काम करने के लिए नहीं बचा, आपका जो रोजगार का साधन था वो भी डूब गया, सब मिट गया, आप क्या करोगे? फिर दूसरे क्षेत्र में आपको जाना पड़ेगा, वहाँ रोजगार ढूंढना पड़ेगा, जिंदगी नए तरीके से शुरुआत करनी पड़ेगी। तो आप परेशान होंगे कि नहीं होगे? कोई भी एक्स वाई जेड कोई भी परेशान होगा कि नहीं होगा? ठीक है। फिर है गर्भवती और नर्सिंग माताओं का बड़ा अनुपात और पांच वर्ष से कम आयु के बच्चे। जी हाँ, जो गर्भवती माताएं हैं जिनके कोख में एक बच्चा पल रहा है, अगर उनको पर्याप्त पोषण नहीं मिल रहा है, कैसे मिलेगा? ठीक है। और दूसरी बात, नर्सिंग माताओं का बड़ा अनुपात तो पाँच वर्ष से कम आयु के बच्चे एक खाद्य असुरक्षित होते ही हैं, क्योंकि उनको ज़्यादा से ज़्यादा पोषण की आवश्यकता होती है। अब अगर उनकी जो गर्भवती माँ है वही को पोषण का शिकार, उसको ही खाना पीना अच्छे से नहीं मिल रहा, जबकि गर्भ धारण करने की अवस्था में जब प्रेग्नेंट लेडी हो कोई, उस अवस्था में उसको ज़्यादा पोषण की आवश्यकता है, लेकिन बेसिक खाना भी नहीं मिल रहा, तो उसके पास पोषण कहाँ से होगा और उसके पेट में जो बच्चा पल रहा है उसको भी पोषण कहाँ से मिलेगा? क्लियर है बात? तो ये कुछ समूह है, ये कुछ व्यक्ति हैं, ये कुछ वर्ग हैं जो खाद्य असुरक्षा से सबसे ज़्यादा प्रभावित होते हैं।
चलिए दो सवाल हो चुके हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है, भारत में कौन से राज्य, अब राज्यों की बात कही गई है, भारत में कौन से राज्य खाद्य असुरक्षा से अधिक ग्रस्त हैं? बता दो जल्दी से, बता सकता है कोई? भारत में ऐसे कौन से राज्य हैं जो खाद्य असुरक्षा से सबसे ज्यादा प्रभावित हैं? चलिए देखें तो देखें, भारत में खाद्य असुरक्षा से ग्रस्त राज्य हैं उत्तर प्रदेश। और उत्तर प्रदेश, संपूर्ण उत्तर प्रदेश की बात नहीं करी गई है। उत्तर प्रदेश में पूर्वी और दक्षिण पूर्वी उत्तर प्रदेश के जो हिस्से हैं, उसके बाद उत्तर प्रदेश से लगा बिहार, फिर है झारखंड, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र के कुछ भाग हैं जहां फूड इनसिक्योरिटी ज़्यादा देखने को मिलती है, जहां के लोग खाद्य असुरक्षा से ज़्यादा प्रभावित हमें दिखाई देते हैं। क्लियर है बात? तीन सवाल अपने हो चुके हैं। तीन सवालों में अगर कोई डाउट हो तो जल्दी से मुझे कमेंट करके बताइए, आपके हर एक सवाल का जवाब दिया जाएगा। ऑल राइट, तो जल्दी से चेक करो कि आपने लाइक और शेयर किया है कि नहीं किया है, और बराबरी से जो मैं बात आपसे पूछ रही हूँ उसके कमेंट आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो तेज़ी से सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि हर एक चीज़ आपको एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराई जाती है। सब्सक्राइब करने से और नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करने से आपको डेली अपडेट मिलती रहेगी, आप हमसे जुड़े रहेंगे। चलें आगे, चलिए क्वेश्चन नंबर फोर है, क्या आप मानते हैं कि हरित क्रांति ने भारत को खाद्यान्न में आत्मनिर्भर बना दिया है? कैसे? ग्रीन रिवॉल्यूशन, ग्रीन रिवॉल्यूशन की बात हो रही है तो ग्रीन रिवॉल्यूशन भारत में कब आई थी? कोई बता सकता है? ग्रीन रिवॉल्यूशन भारत में कब शुरू करी गई थी, किसके द्वारा शुरू करी गई थी? ये बेसिक इंफॉर्मेशन है भाई, कई बार आपको बताया गया है ग्रीन रिवॉल्यूशन के बारे में, दूसरे सब्जेक्ट्स में बताया है, लेकिन मैंने बताया है तो जल्दी से कमेंट करके बता दो कि ग्रीन रिवॉल्यूशन भारत में कब आई थी, किस पंचवर्षीय योजना यानी कि किस फाइव ईयर प्लान के तहत आई थी, भारत में ग्रीन रिवॉल्यूशन की शुरुआत करने का श्रेय किसे जाता है। ठीक है, देखा जाए तो सुन लो भैया, बता देती हूँ आपको। ग्रीन रिवॉल्यूशन पहली बात तो ये होती है कि तीसरी पंचवर्षीय योजना के दौरान, कब? तीसरी पंचवर्षीय योजना के दौरान आई थी। और क्या बात हो सकती है इसमें, तीसरी पंचवर्षीय योजना के दौरान उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में, ठीक। और भारत में कौन लेके आया था? भारत में इसकी शुरुआत किसके द्वारा करी थी? Doctor M S Swaminathan, doctor M S Swaminathan के द्वारा।
डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन के द्वारा इसकी शुरुआत करी गई थी। ठीक है, चलिए अब मुद्दे की बात करते हैं जो हमसे सवाल में पूछा गया था कि क्या आप मानते हैं कि भारत में हरित क्रांति ने खाद्यान्न उत्पादन में भारत को आत्मनिर्भर बना दिया है? हरित क्रांति के द्वारा क्या इतना प्रोडक्शन हुआ है फसल का कि भारत अब किसी दूसरी कंट्री पर खाद्यान्न के लिए डिपेंड नहीं है, खुद पर डिपेंड है, आत्मनिर्भर है, सब कुछ वो खुद कर सकता है। ठीक है, अगर आप बोलते हैं हाँ तो कैसे, रीजन भी बताना है। देखते हैं, तो पहला जवाब तो हम देते हैं इसका कि हाँ, हरित क्रांति ने भारत को खाद्यान्न में आत्मनिर्भर बना दिया है। कैसे बना दिया है? तो सबसे पहली बात तो ये आती है कि उत्पादन में वृद्धि करी गई है, उत्पादन में वृद्धि देखने को मिलती है। कैसे? अगर हमारे यहाँ उत्पादन में वृद्धि है यानी कि हम आत्मनिर्भर हैं, हम अपने देश के लोगों का पालन कर सकते हैं, उनको इतना अनाज उपलब्ध करवा सकते हैं जितनी उन्हें जरूरत है। ठीक है, तो 1960 के दशक के उत्तरार्ध में, जब 1960 का दशक शुरू हुआ था, उत्तरार्ध यानी कि शुरुआती दौर में, हरित क्रांति ने भारतीय किसान को बीजों की अधिक उपज देने वाली किस्मों की खेती से परिचित कराया। 1960 के दशक में क्या हुआ? 1960 के दशक की शुरुआत में हरित क्रांति ने भारतीय किसानों को बीजों की अधिक उपज देने वाली किस्मों से परिचित कराया, जो एच why we किस्म के बीज होते थे। अब एच why we बीज क्या होते हैं तो इसको भी देख लेते हैं। हम बात करें एच why we seeds की, ठीक है, तो इसका फुल फॉर्म होता है हाई यील्डिंग वेराइटी के सीड्स। ठीक है, हाई यील्डिंग वैरायटी के सीड यानी कि उन्नत किस्म के बीज। इन्हें हम क्या कहेंगे? उन्नत किस्म के बीज, जिन बीजों का प्रयोग करने से ज्यादा पैदावार प्राप्त होती है। ठीक है, तो एच why we रासायनिक उर्वरक और कीटनाशकों के साथ मिलकर किसका प्रयोग किया गया? साथ ही साथ रासायनिक उर्वरक और कीटनाशकों का भी प्रयोग किया गया। रासायनिक उर्वरक एवं कीटनाशकों का प्रयोग यानी कि केमिकल फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स का उपयोग भी किया गया। ठीक है, तो इनने क्या किया? गेहूं और चावल की उत्पादकता में वृद्धि करी, क्योंकि मुख्य रूप से हम अनाजों में क्या खाते हैं? गेहूं और चावल मुख्य रूप से खाया जाता है। तो गेहूं और चावल की उत्पादकता में वृद्धि करी, जिससे भारत को खाद्यान्न में आत्मनिर्भरता प्राप्त करने में मदद मिली।
ठीक है, यानी कि हम किसी भी तरीके के अनाज के लिए किसी दूसरी कंट्री पर डिपेंड नहीं हैं। तो हरित क्रांति के द्वारा क्या-क्या चालू किया गया था? उन्नत किस्म के बीजों के प्रयोग पर जोर दिया, रासायनिक उर्वरक और कीटनाशकों के प्रयोग पर जोर दिया। इनका प्रयोग करने से क्या होगा? फसल उत्पादन में वृद्धि होगी, क्रॉप्स प्रोडक्टिविटी में वृद्धि होगी, जिससे अनाज हमें ज़्यादा से ज़्यादा मिल पाएगा और हम किसी दूसरी कंट्री पर डिपेंड नहीं रहेंगे। इतनी बात क्लियर है? चलिए <laughs> आयातों पर नियंत्रण, यानी कि जब हमारे यहाँ उत्पादकता बढ़ गई तो हमें इंपोर्ट कराने की जरूरत क्या है, हमारे यहाँ ही चीज़ें उपलब्ध हैं। लेकिन अगर हम किसी दूसरी कंट्री से आयात कराते हैं तो हमें ज़्यादा पैसा लगेगा, लगेगा कि नहीं लगेगा? कोई चीज़ आप विदेश से मंगाते हैं तो ज़्यादा पैसा लगेगा। तो भारत में हरित क्रांति की सफलता के पहले भारत खाद्यान्नों की पूर्ति के लिए विदेशों पर निर्भर था। जब तक भारत में हरित क्रांति नहीं आई थी तब तक क्या था? तब तक भारत अनाज के लिए, खाद्यान्न के लिए दूसरे देशों पर निर्भर था। लेकिन जब हरित क्रांति आई, प्रोडक्टिविटी बढ़ी, प्रोडक्शन बढ़ा, फसल उत्पादन बढ़ा, तो हमें आयात नहीं करना पड़ा। अब हमारे आयात नाम मात्र के हैं। ठीक है, फिर अब हरित क्रांति से फसल उत्पादकता में वृद्धि हुई तो बफर स्टॉक की अधिकता हुई। बफर स्टॉक के बारे में क्वेश्चन नंबर वन में पढ़ चुके हैं, चैप्टर वन चैप्टर में भी पूरा पढ़ चुके हैं। ठीक है, तो बफर स्टॉक क्या है? सरकार के बड़े-बड़े अनाज के भंडार गृह हैं जहां पर अनाज को सुरक्षित रखा जाता है। अब ज्यादा उत्पादन होगा तो हमारा बफर स्टॉक भी ज्यादा बढ़ जाएगा। ठीक है, तो पहले भारत में बफर स्टॉक में बहुत कम खाद्यान्न उपलब्ध होता था, परंतु हरित क्रांति के बाद भारतीय बफर स्टॉक में खाद्यान्नों की मात्रा बढ़ गई है और एफसीआई के पास, यानी कि फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया, भारतीय खाद्य निगम के पास 2014 में 65.2 करोड़ टन निर्धारित न्यूनतम बफर स्टॉक से काफी अधिक मात्रा में स्टॉक उपलब्ध था। ठीक है, तो हरित क्रांति से क्या-क्या हुआ? उत्पादन में वृद्धि हुई। उत्पादन में वृद्धि हुई तो हमें किसी दूसरे देश से अनाज को नहीं मंगाना पड़ा, यानी कि आयातों पर नियंत्रण हुआ। ठीक है, अब दूसरे देश से अनाज नहीं मंगाना है, हमारे देश में ही इतना ज्यादा उत्पादन है, अधिशेष उत्पादन है, यानी कि आवश्यकता से ज्यादा उत्पादन है, आवश्यकता से ज्यादा अनाज उपलब्ध है, तो हमारे बफर स्टॉक जो है, सरकार ने जो बड़े-बड़े भंडार गृह बनाए हैं वो भी ज्यादा हो गए और उनमें स्टोरेज की कैपेसिटी भी ज्यादा हो गई, उसमें ज़्यादा से ज़्यादा अनाज सुरक्षित रखा जाने लगा। ऑल राइट, तो हरित क्रांति ने खाद्य सुरक्षा को बढ़ाने में किस तरीके से अपनी भूमिका निभाई, ये तीन पॉइंट के माध्यम से हम बता सकते हैं। उत्पादकता में वृद्धि, आयात पर नियंत्रण और बफर स्टॉक की अधिकता। ऑल राइट, चलिए चलते हैं अगले सवाल की तरफ।
क्वेश्चन नंबर फाइव है, भारत में लोगों का एक वर्ग अब भी खाद्य से वंचित है, व्याख्या कीजिए। यानी कि भारत में जो है लोगों को एक वर्ग ऐसा भी है जिनको खाना पूरी तरीके से अच्छे से नहीं मिल पाता है, दो वक्त का खाना नहीं मिल पाता है, ठीक है। ऐसा कौन सा वर्ग है, देखें भाई। चलिए, तो आज भी भारत में गर्भवती तथा दूध पिला रही महिलाओं, ध्यान से सुनिएगा, गर्भवती महिला, ठीक है, दूध पिला रही महिला तथा पांच वर्ष से कम उम्र के बच्चों का एक बहुत बड़ा हिस्सा खाद्यान्न से वंचित है। जी हाँ, अब इनको इनको ही क्यों लिया गया? गर्भवती महिला, जब कोई लेडी प्रेग्नेंट होती है तो उसको उस समय ज़्यादा न्यूट्रिशन की आवश्यकता होती है, ज़्यादा पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है, ये बात तो हम सभी जानते हैं। लेकिन लेकिन जो गरीब तबके की महिलाएं हैं उनको दो वक्त का भोजन ही नहीं मिल पा रहा है, तो गर्भ के दौरान, प्रेगनेंसी के दौरान उनको पोषण युक्त भोजन कैसे मिल पाएगा? वो सक्षम ही नहीं है उसको खरीदने में, ठीक है। जब उनको ही वो भोजन नहीं मिल पा रहा है और वो कुपोषण का शिकार हैं, तो उनका जो बच्चा पल रहा है उनके पेट में, उसको कैसे पोषण मिल पाएगा? तो बच्चे भी कुपोषित होंगे। क्लियर हो रही है बात? ठीक है। तो माताओं के साथ पांच वर्ष से कम उम्र के बच्चे भी इस परेशानी से पीड़ित। इसके अतिरिक्त देश के कुछ क्षेत्र जो आर्थिक रूप से पिछड़े हुए हों, यानी कि पूरी तरीके से हमारा देश संपन्न नहीं है कि समाज का, देश का और देश का हर एक क्षेत्र और क्षेत्र में रहने वाला हर एक समाज आर्थिक रूप से संपन्न ही हो, तो हमारे देश के कुछ ऐसे भाग भी हैं जो आर्थिक रूप से पिछड़े हुए हैं, जहां गरीबी बहुत ज्यादा है और प्राकृतिक आपदाओं से भी वो प्रभावित हैं। वहां पर उतने साधन ही नहीं है, रिसोर्सेस ही नहीं है, संसाधन ही नहीं है कि लोगों को रोजगार मिल पाए। रोजगार नहीं मिलेगा, कमाएंगे क्या, खाएंगे क्या, परिवार का पालन पोषण कैसे करेंगे? और अगर मान लो कि उन क्षेत्रों में प्राकृतिक आपदाएं भी आ जाती हैं, और कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जहां बार-बार प्राकृतिक आपदाएं आती रहती हैं, जैसे कि बाढ़ हो गई, जैसे बिहार के क्षेत्र में बाढ़ हमेशा आती ही रहती है, उसके बाद भूकंप हो गया, कोई भी सुनामी हो गई, कोई भी ऐसी आपदा हो गई जो बार-बार किसी एक क्षेत्र में आती रहती है, और जब आपदा एक क्षेत्र में आती है तो पूरे क्षेत्र को तबाह कर जाती है, ठीक है। अब बार-बार जब एक क्षेत्र में तबाही लगी हुई है, मची हुई है, तो कैसे उस क्षेत्र के लोग विकास कर पाएंगे? वो एक लेवल से ऊपर ही नहीं उठ पा रहे, उस लेवल तक पहुंचने से पहले ही वो और नीचे खिसक जाते हैं इन सब समस्याओं के कारण। तो हमारे देश के कुछ ऐसे वर्ग हैं, ये कुछ ऐसे वर्ग हैं जो अभी भी खाद्य संबंधी परेशानियों से जूझ रहे हैं। ऑलराइट, चलिए तो पांच सवाल हो चुके हैं। अब क्या है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, जब कोई आपदा आती है तो खाद्य पूर्ति पर क्या प्रभाव होता है? हमारे देश में जब कोई भी आपदा आती है तो खाद्य पूर्ति कैसे प्रभावित होती है, चलिए समझते हैं इसको। तो देखें, आपदा के समय खाद्य आपूर्ति बुरी तरीके से प्रभावित होती है। कैसे? जैसे किसी प्राकृतिक आपदा, जैसे कि सूखा। सूखा क्या है? प्राकृतिक आपदा ही है। सूखा का मतलब क्या होता है कि किसी मौसम में किसी जगह बारिश ना हो और कहीं-कहीं बारिश हमेशा ही पूरी जिंदगी ही बहुत ही कम होती है। वो क्षेत्र ऐसे ही होते हैं कि वहां पर बारिश की संभावनाएं बहुत कम होती हैं। जैसे कि हम बात कर लें भारत के एक राज्य राजस्थान की हम बात कर लें, बहुत कम बारिश होती है। तो किसी प्राकृतिक आपदा जैसे सूखे के कारण खाद्यान्न की कुल उपज में गिरावट आ जाती है। सूखा होगा, बारिश नहीं होगी, फसल कैसे उगेगी? ठीक है, तो फसल की जो प्रोडक्टिविटी है वो गिर जाएगी, उत्पादन गिर जाएगा। तो उन क्षेत्रों में खाद्य संबंधी समस्या उत्पन्न होगी कि नहीं होगी? बिल्कुल होगी। फिर क्या है, आपदा के समय खाद्यान्न की पैदावार में कमी आने से कीमतें बढ़ जाती हैं। आपदा के समय, अब आपदा आई, ठीक है, कोई भी आपदा आई, बाढ़ आई, सूखा आया, आ, कुछ भी आया, मान लो ठंड में ओ, जो है फसल में पाला लग गया, तो क्षार लग गया, तो फसल खराब हो जाएगी। तो होगा क्या, जब फसल कम पैदा हुई है तो कमी होने से कीमत बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी? यानी कि जो चीज़ उतनी अवेलेबल ही नहीं है, डिमांड बहुत ज़्यादा है, डिमांड मोर है और सप्लाई बहुत कम है, डिमांड मोर और सप्लाई लेस, तो कैसी सिचुएशन बनेगी? कैसी सिचुएशन बढ़े बनेगी? कीमतें जो हैं बढ़ती ही जाएंगी, कीमतें बढ़ेगी। क्लियर है बात? फिर क्या होगा, आपदा यदि अधिक विस्तृत क्षेत्र में आती है, छोटे मोटे क्षेत्र में नहीं आती है, एक बहुत बड़े क्षेत्र में उस तरीके की आपदा आती है अथवा अधिक समय तक वो आपदा बनी रहती है, तो भूखमरी की स्थिति उत्पन्न हो सकती है कि नहीं हो सकती? बिल्कुल हो सकती है। तो आपदा के समय खाद्यान्नों की कमी हो जाती है, जिससे जमाखोरी व कालाबाजारी की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। आपदा के समय क्या होता है, खाद्यान्नों में कमी हो जाती है, जिससे जमाखोरी और कालाबाजारी की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। अब जो बड़े-बड़े व्यापारी होते हैं वो क्या करते हैं, जितना भी बाजार में खाद्यान्न है वो अपने में समेट लेते हैं, ठीक है, एक तरफ अपने उसमें गोदामों में भर के रख लेते हैं, जमा कर लेते हैं। और फिर क्या होगा, उन्हें पता है कि भाई साहब अब बाजार में कीमतें बढ़ेंगी ही, ठीक है, तो बढ़ी हुई कीमतों पर उनको बेचते हैं। अब लोगों को क्या पता है कि बाजार में चीजें उपलब्ध है नहीं, जबकि यह उपलब्ध एक जगह रखी हुई हैं, ठीक है। अब वो काला बाजारी व्यक्ति जो है, जमाखोर व्यक्ति जो है, कीमतें बढ़ने का इंतजार कर रहा है कि जैसे ही कीमत बढ़ेगी और फिर मैं इन चीजों की थोड़ी थोड़ी सप्लाई करता रहूंगा। क्लियर? चलिए, तो इस तरीके से खाद्य पूर्ति पर प्रभाव पड़ता है जब हमारे देश में कोई भी आपदा आती है।
क्वेश्चन नंबर सेवन है, मौसमी भुखमरी और दीर्घकालिक भुखमरी में अंतर बताइए। क्या बताना है? मौसमी भुखमरी और दीर्घकालिक भुखमरी में क्या अंतर है? देखा जाए इसको, चलिए समझते हैं। सबसे पहले मौसमी भुखमरी के बारे में समझते हैं। तो सबसे पहली बात तो ये आती है, मौसमी भुखमरी कैसे उत्पन्न होती है। इसका एक कारण ये भी होता है मौसमी बेरोजगारी। बेरोजगारी किस स्थिति को कहा जाता है? बेरोजगारी उस स्थिति को कहा जाता है कि जब व्यक्ति काम करने की इच्छा रखता है लेकिन उसको काम नहीं मिलता है। और मौसमी बेरोजगारी किसे कहा जाएगा? मौसमी बेरोजगारी उसे कहा जाएगा कि जब व्यक्ति को एक मौसम में काम मिलता है लेकिन फिर दूसरे मौसम में काम नहीं मिलता, यानी कि साल के कुछ महीनों में रुक रुक के काम मिलता है लेकिन बीच बीच में काम नहीं मिलता है। और ऐसी बेरोजगारी कहाँ पाई जाती है? मौसमी बेरोजगारी। मौसमी बेरोजगारी ज़्यादा से ज़्यादा आपको कृषि क्षेत्र में देखने को मिलेगी। कैसे? कृषि का एक निश्चित मौसम होता है, फसल को बोने का समय होता है और फसल के आ, कटने का भी एक निश्चित समय होता है। जैसे कि मान लो अभी बारिश का समय है तो जुलाई के महीनों में फसल को बोया गया, ठीक है। जुलाई के महीनों में क्या किया गया? फसल को बोया, फसल को बोया। अब फसल को तैयार होने में टाइम लगेगा, ठीक है। अक्टूबर नवंबर तक वो फसल काटी जाएगी। अक्टूबर में फसल की हो गई कटाई। अब जो ये बीच का समय है, बीच के जो महीने हैं, इन महीनों में मजदूरों को क्या काम मिलेगा? कोई काम नहीं मिलेगा। जो खेती में काम करने वाले मजदूर हैं उसमें उन्हें क्या काम मिलेगा? काम नहीं मिल पाएगा। तो इस दौरान वो किस चीज़ से परेशान होंगे, किस चीज़ का शिकार होंगे? इस दौरान वो मौसमी बेरोजगारी, मौसमी बेरोजगारी का शिकार होंगे। ये बात क्लियर है? तो मौसमी बेरोजगारी जब होगी तो मौसमी भुखमरी होगी कि नहीं होगी? यानी कि उस दौरान उनको मजदूरी नहीं मिलेगी, पैसे नहीं मिलेंगे, इनकम नहीं आएगी उनके पास, क्या खरीदेंगे, क्या खाएंगे, ठीक है। तो अब सुनना, और इस तरीके की भुखमरी जो है, एक तो कृषि क्षेत्र में काम ना मिलने से और दूसरा कृषि उत्पादन में अगर गिरावट आ रही है, कृषि में उत्पादन कम हो रहा है, फसल में प्रोडक्टिविटी कम हो रही है, तो उसके कारण भी उत्पन्न होती है मौसमी बेरोजगारी, तो मौसमी भुखमरी। तो यह कृषि उत्पादन में आई गिरावट से उत्पन्न होती है, ठीक है। फिर पूरे साल काम ना मिलने से इस तरीके की परिस्थिति उत्पन्न होती है। जब आपको पूरे साल काम नहीं मिलेगा तो क्या रहोगे आप? बेरोजगार रहोगे। बेरोजगार रहोगे तो कैसे, मतलब क्या आएगी आपके पास? भुखमरी आएगी, ठीक है। फिर ये जो है बाढ़, सूखा जैसी आपदाओं के कारण भी उत्पन्न होती है। बाढ़ आ गई, फसल खराब हो गई, सूखा पड़ गया, फसल उग ही नहीं पाएगी, पानी ही नहीं मिलेगा धरती को, फसल को, तो फसल उगेगी कैसे? यानी कि खाद्य पदार्थों की कमी आ जाएगी, अनाज की कमी आ जाएगी, ठीक है। और ऊपर से बेरोजगारी भी है।
तो ये क्या हो गई आपकी मौसमी बेरोजगारी हो गई, जिस समय आपको अनाज उपलब्ध नहीं हो पाएगा। अब बात आती है दूसरी तरफ दीर्घकालिक भुखमरी की। दीर्घकालिक भुखमरी क्या होती है, देख लेते हैं इसको। दीर्घकालिक भुखमरी क्या होती है? लंबे समय तक चलने वाली भुखमरी। लोग रोज भूखे नहीं रहेंगे, ठीक है, मतलब रोज ऐसा नहीं रहेगा कि खाना नहीं मिला, रोज रोज खाना मिलेगा लेकिन पर्याप्त खाना नहीं मिलेगा इस दौरान। देखना, तो हमेशा से कम आय हो तो इस प्रकार की भुखमरी लगातार बनी रहती है, ठीक है। अगर व्यक्ति की इनकम हमेशा कम हो, कभी उसको ज़्यादा पैसा ना ही मिल पाए, तो हमेशा कम इनकम होगी तो वो कम खाना खरीद पाएगा, कम अनाज खरीद पाएगा, कम खा पाएगा, ठीक है। तो जब हमेशा से कम आय हो तो उस प्रकार की भुखमरी लगातार बनी रहती है। अब कम आय होगी तो लोग खाद्यान्न खरीदने में असमर्थ होंगे, खाद्यान्न नहीं खरीद पाएंगे। और ऐसी भुखमरी कैसे उत्पन्न होती है? आप पर्याप्त खुराक से उत्पन्न होती है, यानी कि लोगों को पर्याप्त खाना ही नहीं मिलेगा। भूख है चार रोटी की और मिल रही है दो रोटी, तो ये क्या है? खाना तो तुमको रोज मिल रहा है लेकिन थोड़ा थोड़ा मिल रहा है, आपकी भूख के हिसाब से आपको खाना नहीं मिल रहा है। तो इसका ये किसका परिणाम है? ये है दीर्घकालिक भुखमरी। क्लियर हो रही है बात कि मौसमी भुखमरी क्या होती है और दीर्घकालिक भुखमरी क्या होती है। चला जाए आगे, चलिए क्वेश्चन नंबर एट है, गरीबों को खाद्य सुरक्षा देने के लिए सरकार ने क्या किया? एक बात। दूसरी बात, सरकार की ओर से शुरू की गई किन्हीं दो योजनाओं की चर्चा कीजिए। यानी कि खाद्य सुरक्षा को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने कौन सी दो योजनाएं शुरू कर दी हैं, करी हैं, उनकी भी चर्चा करना है। चलिए तो समझते हैं। देखें, सबसे पहली बात जो है, गरीबों को अब ध्यान से सुनना, अब सिर्फ खाद्य सुरक्षा की बात नहीं है, आंसर को किस तरफ लेके जाना है उस पर ध्यान से सुनना, उसके पहले क्वेश्चन को समझना सबसे इंपॉर्टेंट है। यहां पर सिर्फ खाद्य सुरक्षा की बात नहीं करी गई है, यहां पर बात करी गई है गरीबों को खाद्य सुरक्षा देने के लिए, गरीबों को खाद्य सुरक्षा देने के लिए सरकार ने क्या किया। तो एक बात तो हमें ये पता है, सिर्फ खाद्य सुरक्षा की अगर हम बात करें, सिर्फ Food Security की अगर हम बात करें, तो हमें ये समझ आता है कि सरकार ने पीडीएस यानी कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, सार्वजनिक वितरण प्रणाली को लागू किया है, जो उन्नीस सौ बानवे के पहले से शुरू है, लेकिन उन्नीस सौ बानवे के पहले सभी के लिए लागू थी, सभी के लिए इसके तहत अनाज दिया जाता था। लेकिन उन्नीस सौ बानवे से क्या कर दिया गया, इसमें संशोधन कर दिया गया और इसको संशोधित सार्वजनिक वितरण प्रणाली का नाम दे दिया गया। यानी कि अब ये सभी लोगों को नहीं मिलती थी, इसका लाभ सभी लोगों को नहीं मिलता था, सभी लोगों के लिए लागू नहीं थी, वो अब सिर्फ गरीब परिवारों के लिए ही लागू थी उन्नीस सौ बानवे से। ठीक है, इसलिए यहाँ पर इस आंसर की शुरुआत संशोधित सार्वजनिक वितरण प्रणाली से करी गई है, ना कि सिर्फ सार्वजनिक वितरण प्रणाली से, क्योंकि सवाल क्या पूछा गया है कि गरीबों को खाद्य सुरक्षा देने के लिए सरकार ने क्या किया। अब सिर्फ गरीब व्यक्तियों की बात होगी, पूरे देश की बात नहीं होगी। ठीक, तो संशोधित सार्वजनिक वितरण प्रणाली, इस प्रणाली का आरंभ उन्नीस सौ बानवे में हुआ था। उन्नीस सौ बानवे में देश के सत्रह सौ ब्लॉकों में किया गया था। कितने? देश के सत्रह सौ ब्लॉक में इसको शुरू किया गया था और इसका लक्ष्य इसका लक्ष्य दूर दराज के और सभी पिछड़े क्षेत्रों में सार्वजनिक वितरण प्रणाली का लाभ पहुंचाना था। जो पिछड़े क्षेत्र हैं, जो दूर दराज के क्षेत्र हैं। और जून उन्नीस सौ संतानवे में क्या किया गया? जून उन्नीस सौ संतानवे में इसको नाम दे दिया गया लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली, यानी कि TPDS, targeted public distribution system. ठीक है, अब इसमें क्या किया गया जून उन्नीस सौ संतानवे से? जून उन्नीस सौ संतानवे में सभी क्षेत्रों में गरीब गरीबों को लक्षित करने के लिए, गरीबों को लक्षित करने का सिद्धांत अपनाने के लिए लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली प्रारंभ करी गई थी, यानी कि टीपीडीएस। टीपीडीएस का फुल फॉर्म क्या होगा? Targeted public distribution system. Clear है बात यहां तक कि संशोधित सार्वजनिक वितरण प्रणाली गरीबों को खाद्य सुरक्षा देने के लिए और लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली जून उन्नीस सौ संतानवे में चालू करी गई थी। ठीक है, अब हमसे पूछा गया था योजना के बारे में, तो एक योजना है आपकी अंत्योदय अन्न योजना। ठीक है, अंत्योदय अन्न योजना, इसको हम ए ए वाई के शॉर्ट फॉर्म में भी लिख सकते हैं, क्योंकि इस फॉर्म में भी आपसे पूछा जाता है कि ए ए वाई का फुल फॉर्म बताइए। ठीक, तो ए फॉर अंत्योदय, ए फॉर अन्न, वाई फॉर योजना। ठीक, तो यह योजना गरीब में भी सर्वाधिक गरीब के लिए शुरू करी गई थी। ठीक है, गरीब परिवारों में भी जो और ज्यादा गरीब लोग हैं उनके लिए शुरू करी गई थी। और इस योजना का संचालन सार्वजनिक वितरण प्रणाली को वर्तमान नेटवर्क से जोड़ने के लिए किया गया था। ठीक है, जो सार्वजनिक वितरण प्रणाली है वो वर्तमान नेटवर्क से जुड़े, यानी कि गरीब में भी जो गरीब व्यक्ति हैं उनके लिए इसका लाभ मिले और इसको नाम दिया गया था अंत्योदय अन्न योजना, यानी कि जो समाज के एकदम अंतिम पंक्ति में स्थित व्यक्ति हैं उन तक इसका लाभ पहुंचना चाहिए।
तो इस योजना के अंतर्गत निर्धनों को 35 किलोग्राम खाद्यान्न मिलता है। कितना मिलता है? 35 किलोग्राम खाद्यान्न मिलता है। अब क्या है? अब है क्वेश्चन नंबर नाइन, सरकार बफर स्टॉक क्यों बनाती है? बताओ भाई। कई बार मैंने आपको बताया है बफर स्टॉक के बारे में, बफर स्टॉक का पूरा कंसेप्ट बताया है। जल्दी से जो भी आपको पता है कमेंट करके मुझे बता दीजिए बफर स्टॉक के बारे में। बफर स्टॉक सरकार क्यों बनाती है? अपने अपने बड़े अनाज भंडार गृह सरकार क्यों बनाती है? बहुत छोटा सा रीजन है, ठीक है, रीजन बहुत छोटा है लेकिन काम बहुत बड़ा है भाई, ठीक है, लिखने में आपको छोटा सा है, मेरा कहने का मतलब ये है, ठीक है। देखा जाए तो कमेंट आना ही चाहिए इसका। देखें सरकार बफर स्टॉक क्यों बनाती है, तो बफर स्टॉक होते क्या हैं? सबसे पहली बात तो ये है, बफर स्टॉक सरकार के बड़े-बड़े अनाज भंडार गृह होते हैं, जिसमें सरकार क्या करती है, एफसीआई के द्वारा, फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के द्वारा, किसके द्वारा? एफसीआई के माध्यम से, एफसीआई के माध्यम से किसानों से अनाज खरीदती है, ठीक है, किसानों से अनाज खरीदती है सरकार। एक बात ये हो गई, ठीक है। क्यों खरीदती है? किसानों से न्यूनतम समर्थन मूल्य पर, किसानों से अनाज खरीदना, वो भी किस पर? न्यूनतम समर्थन मूल्य पर, न्यूनतम समर्थन मूल्य पर। तो जब फसल को खेतों में बोया जाता है, बोने से पहले ही फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया यानी कि भारतीय खाद्य निगम जो है किसानों से अनाज खरीदने का वादा करता है। सरकार उस अनाज का एक न्यूनतम कीमत तय करती है, न्यूनतम समर्थन मूल्य तय करती है कि जब किसान की फसल पक्के तैयार हो जाएगी उस कीमत पर सरकार किसान से अनाज खरीदेगी, ठीक है। और जब फसल तैयार हो जाती है तो सरकार एफसीआई के माध्यम से किसानों से अनाज खरीदती है उसी मूल्य पर, जिसको हम न्यूनतम समर्थन मूल्य कहते हैं, ठीक है। अब ये सब खरीदा क्यों, बफर स्टॉक क्यों बनाए? Food Security को निश्चित करने के लिए, खाद्य सुरक्षा को बनाए रखने के लिए, ठीक है। अब इसमें बफर स्टॉक में सरकार के अनाज भंडार गृहों में इतना ज्यादा अनाज संचित और सुरक्षित होता है कि हर व्यक्ति को उसकी पूर्ति हो सकती है, ठीक है। तो गरीब वर्गों में बाजार मूल्य से कम कीमत पर अनाज वितरण करने के लिए गरीब व्यक्तियों को बाजार मूल्य से आधी से भी कम कीमत पर सरकार इस सार्वजनिक वितरण प्रणाली के माध्यम से जो बफर स्टॉक में अनाज स्टोर किया गया है वो उपलब्ध कराती है। फिर आपदा के समय आपदाग्रस्त इलाके तक खाद्य की पूर्ति करने के लिए, अब मान लो कि कभी किसी समय किसी क्षेत्र में आपदा आ गई, बाढ़ आ गई, भूकंप आ गया, सूखा हो गया, सुनामी आ गई, कुछ भी हो गया, कोई महामारी फैल गई कि वहां के लोगों को खाने के लिए अब कुछ नहीं बचा है, तो उस समय लोगों तक खाद्य पदार्थ की पूर्ति हो सके, लोगों को भोजन मिल सके, उसके लिए।
फिर भारत में बफर स्टॉक बनाए जाने का अन्य मुख्य उद्देश्य भारतीय किसानों की बाजार उतार चढ़ावों से रक्षा करना है। इसको कनेक्ट करो इससे, न्यूनतम समर्थन मूल्य से, क्योंकि सरकार ने न्यूनतम समर्थन मूल्य के तहत किसानों के लिए उनके अनाज की, उनकी फसल की वैल्यू तय कर दी है, मूल्य तय कर दिया है। अब अब चाहे बाजार में कीमतें बढ़े चाहे घटें, किसान को उसी कीमत पर जो है अपना अनाज बेचना होगा। अगर मान लो कि बाजार में उस समय कीमतें घट रही हों, लेकिन सरकार ने किसानों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य के तहत उससे ज्यादा कीमत पहले से ही तय करी हो, तो किसानों की तो चांदी ही चांदी हो गई। ठीक है, तो किसानों को फायदा हुआ किससे? जो बाजार बाजार में मूल्यों का उतार और चढ़ाव हो रहा है उससे। क्लियर? इसमें किसानों को सरकार द्वारा पहले से निर्धारित कीमत उनकी उपज के लिए दी जाती है। क्लियर? जो पहले से निर्धारित कीमत है, जो न्यूनतम समर्थन मूल्य है, उसके तहत किसानों को जो है वो मूल्य दिया जाता है और किसानों से अनाज खरीदा जाता है, जिससे किसानों की भी, किसानों की फसल की भी रक्षा हो जाती है, उनको घाटा नहीं लगता। क्लियर है? इसलिए बफर स्टॉक सरकार बनाती है। यहां तक कोई डाउट है, कोई सवाल, कोई क्वेश्चन, तो जल्दी से कमेंट करके बताइए। बस थोड़ी देर में आज का ये सेशन खत्म होने वाला है। अगर कोई सवाल है तो जल्दी से बताएं मुझे कमेंट करके, नहीं तो चलते हैं फिर आगे। ऑल क्लियर है? लाइक शेयर बराबर से हो रहा है? अगर नहीं हुआ है चेक करो, जल्दी से करो। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, आपका बहुत बहुत स्वागत है। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना है। चलिए अब हमें लिखनी है टिप्पणी। पहली टिप्पणी है न्यूनतम समर्थन कीमत पर और दूसरी टिप्पणी है बफर स्टॉक पर। इन दोनों के बारे में अभी मैंने आपको बताया है, मिक्स करके बताया है, लेकिन अब इनके बारे में अलग-अलग टिप्पणी आप कैसे लिख सकते हैं उसका पैटर्न मैं आपको समझाऊंगी। कंसेप्ट तो आपको समझ में आ गया, लेकिन अब लिखना कैसे है वो समझते हैं। चलिए देखें, सबसे पहली बात आती है न्यूनतम समर्थन मूल्य की। ठीक, न्यूनतम समर्थित मूल्य, तो किसानों को उनकी फसल के लिए पहले से ही अनाजों के लिए सरकार कीमत घोषित कर देती है। ठीक है, जब फसल को किसान बोते नहीं है उसके पहले ही सरकार ये कीमत तय कर देती है कि गेहूं की कीमत ये होगी, चावल की ये, दाल की ये, चना की ये, इसकी ये, उसकी ये। ठीक है, और उसी कीमत पर सरकार जो है किसानों से अनाज खरीदती है। तो उस मूल्य को क्या कहा जाता है? जो मूल्य सरकार ने तय किया है उसे कहा जाता है न्यूनतम समर्थन मूल्य या न्यूनतम समर्थित मूल्य। क्लियर?
अब दूसरी बात हमसे पूछी गई थी बफर स्टॉक के बारे में, ठीक है। जब कोई टिप्पणी आपसे पूछी जाती है तो बहुत ज़्यादा नहीं लिखना होता है आपको, जितना शॉर्ट एंड स्वीट कंटेंट आप उसमें लिख सकते हैं, यानी कि कम शब्दों में ज़्यादा से ज़्यादा जितनी इन्फॉर्मेशन आप दे सकते हैं वो दें। टिप्पणी का मतलब ही यही होता है, टिप्पणी का मतलब कभी बहुत ज़्यादा लंबा आंसर नहीं होता है, ठीक है। और टिप्पणी जो है हमेशा एक पैराग्राफ के फॉर्म में लिखी जाती है, एक ये बात भी है, ठीक है। बफर स्टॉक, सरकार भारतीय खाद्य निगम के माध्यम से यानी कि एफसीआई के माध्यम से, फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के माध्यम से किसानों से अनाज खरीदती है। और कैसे खरीदती है, किस मूल्य पर, न्यूनतम समर्थन मूल्य पर खरीदती है। और उस अनाज को खरीदकर खाद्य भंडारों में यानी कि बफर स्टॉक में भंडारित कर लेती है, और इसी को कहा जाता है बफर स्टॉक। पूरी बातें आ गई इसमें, ठीक है। इन दोनों चीजों से क्या हो रहा है, न्यूनतम समर्थन कीमत और बफर स्टॉक से क्या फायदा है, खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित हो रही है, खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित हो रही है। ऑलराइट, क्लियर है? क्योंकि जब न्यूनतम समर्थन मूल्य किसानों के लिए तय कर दिया जाता है तो किसानों में एक तरीके से जो है उत्साह बढ़ जाता है, प्रोत्साहन मिल जाता है उनको, और वो किसान जो है ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन का काम करने लगते हैं, जिससे देश में ज़्यादा उत्पादन होता है, ज़्यादा खाद्य पदार्थ जो है अवेलेबल रहता है। ऑलराइट, दोनों बातें समझ में आ गई, न्यूनतम समर्थन कीमत और बफर स्टॉक। चलें फिर आगे। चलिए, कोई डाउट है तो जल्दी से कमेंट करके मुझे बता देना है। अब अगली टिप्पणी लिखनी है आपको निर्गम कीमत पर, ठीक है, और उचित दर की दुकान पर। देख लेते हैं इसको भी। अब निर्गम कीमत क्या होती है? निर्गम कीमत अनाज की कमी वाले क्षेत्रों में और समाज के गरीब वर्गों में, कहाँ कहाँ, जहां अनाज की कमी है तो अनाज की कमी वाले क्षेत्रों में और समाज के गरीब वर्गों में बाजार कीमत से भी काफी कम कीमत पर सरकार अनाज वितरण करवाती है और इसी कीमत को निर्गत कीमत या निर्गम कीमत कहा जाता है। यानी कि सरकार जब बाजार कीमत से कम कीमत पर लोगों को अनाज उपलब्ध करवाती है तो उस कीमत को कहा जाता है निर्गम कीमत या निर्गत कीमत। क्लियर? फिर दूसरी बात क्या है, उचित दर की दुकान। तो इन्हीं उचित दर की दुकानों के द्वारा इस निर्गत कीमत पर यानी कि बाजार कीमत से कम कीमत पर लोगों को खाद्यान्न उपलब्ध करवाया जाता है।
तो सार्वजनिक वितरण प्रणाली के अंतर्गत, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के अंतर्गत देश के सभी क्षेत्रों, गांवों, कस्बों और शहरों में राशन की दुकानें संचालित करी जाती हैं। इससे ही उचित दर की दुकान कहा जाता है, क्योंकि उचित दर पर, एक सही रेट पर लोगों को खाद्यान्न उपलब्ध करवाया जाता है। इन्हीं दुकानों को क्या कहा जाता है? इन्हीं दुकानों को उचित दर की दुकानें कहा जाता है, क्योंकि इसमें उचित दर पर, उचित पैसों पर, उचित रुपयों पर, उचित मूल्य पर, निर्गत कीमत पर, बाजार कीमत से कम कीमत पर गरीब परिवारों को अनाज और दूसरी चीजें उपलब्ध करवाई जाती हैं, यानी कि खाने पीने की चीजें उपलब्ध करवाई जाती हैं। क्लियर है? कोई डाउट है? तो टिप्पणी कैसे लिखी जाती है, बात समझ में आई? टिप्पणी कभी बहुत बड़े पैराग्राफ के साथ नहीं लिखी जाती कि उसके लिए पेज भरना हो या पॉइंट में लिखना हो। टिप्पणी में कम, ज्यादा से ज्यादा इंफॉर्मेशन आप सही और सटीक शब्दों में, ठीक है, कम शब्दों में कैसे दे पाते हैं, ये होता है मेन उद्देश्य किसका, टिप्पणी लिखने का। टिप्पणी हमेशा पैराग्राफ में लिखना है, कभी पॉइंट में नहीं लिखना है। और जितना कम बन पाए, ठीक है, जितना कम यानी कि शब्द सीमा हो, लेकिन कंटेंट जितना हो, मतलब कंटेंट एक्चुअल कंटेंट होना चाहिए, वैल्यूएबल कंटेंट होना चाहिए। कम शब्दों में ज्यादा बात को कह देना ही टिप्पणी होती है। क्लियर? चलिए अब है क्वेश्चन नंबर 11, राशन की दुकानों के संचालन में क्या समस्याएं हैं। इतना सब तो पढ़ लिया कि राशन की दुकानों के द्वारा सार्वजनिक वितरण प्रणाली के माध्यम से लोगों को बाजार कीमत से कम कीमत पर अनाज उपलब्ध करवाया जाता है, तो क्या यहाँ पे कोई समस्याएं भी हैं? बिल्कुल हैं। चलिए समझते हैं इसको भी। राशन की दुकानों के संचालन में निम्नलिखित समस्याएं हमें देखने को मिलती हैं। पहली समस्या क्या है? राशन की दुकानों को प्रत्येक लेन देन का लेखा जोखा रखना पड़ता है, ठीक है, हर एक का लेखा जोखा रखना पड़ता है। फिर राशन की दुकानों पर उपभोक्ताओं का हर बात का ख्याल रखना पड़ता है कि हर एक उपभोक्ता को जिसको वाकई में जरूरत है उसी को सामान मिल रहा है कि नहीं, और पर्याप्त सामान जितना निर्धारित किया गया है उसके लिए उतना मिल रहा है कि नहीं, और सही चीज उस तक उपलब्ध कराई जा रही है कि नहीं। फिर राशन की दुकानों का उपभोक्ता की शिकायत की पुष्टि होने पर लाइसेंस रद्द भी हो सकता है। अगर कंज्यूमर खुश नहीं है, कंज्यूमर खुश नहीं है कि उसको पर्याप्त चीज मिली उस राशन की दुकान से कि नहीं, और समय पर मिली कि नहीं मिली, और जितनी चीजें उसको मिलनी चाहिए उतनी मिली कि नहीं, और अगर वो कंप्लेन कर देता है, शिकायत कर देता है, फिर ये जांच करी जाती कि उसके द्वारा की गई कंप्लेन सही है कि नहीं है, ठीक है, और अगर सही पाई गई तो राशन की जो दुकानें होती हैं उनका लाइसेंस भी रद्द कर दिया जा सकता है। तो ये सब आ, समस्याएं होती हैं राशन की दुकानों के संचालन में, जो इनका संचालन करता है उसके सामने। ऑल राइट, चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, खाद्य और संबंधित वस्तुओं को उपलब्ध कराने में सहकारी समितियों की भूमिका पर एक टिप्पणी लिखिए। खाद्य और उससे संबंधित जो भी वस्तुएं हैं उनको उपलब्ध कराने में सहकारी समितियों की भूमिका क्या है। सहकारी समिति के बारे में भी मैंने आपको डिटेल में बताया है। तो सबसे पहले ये समझ लेते हैं कि सहकारी समिति आखिर होती क्या है। सहकारी समिति जिसको हम कहते हैं कोऑपरेटिव कमेटी। अब ये कोऑपरेटिव कमेटीज कैसे काम करती हैं? सहकारी, सहकारी का मतलब होता है साथ में मिलकर काम करना। क्या होता है? साथ में मिलकर काम करना। बहुत सारे लोग एक किसी विशेष उद्देश्य की पूर्ति के लिए एक कमेटी बनाते हैं और उस कमेटी में एकदम साथ में मिलकर काम करते हैं। एक उद्देश्य बना लेते हैं कि हमें ये काम करना है। अब सवाल यहाँ पर क्या पूछा गया है कि खाद्य और संबंधित वस्तुओं को उपलब्ध करवाने में सहकारी समिति की क्या भूमिका होती है, यानी कि Food Security में कॉर्पोरेटिव कमेटीज का क्या रोल होता है। चले आंसर की तरफ, चलिए चलते हैं। देखें तो भारत में खाद्य और संबंधित वस्तुओं को उपलब्ध कराने में सहकारी समितियां अपना बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभा रही हैं, महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही हैं। पहला पॉइंट देखते हैं इसका, निर्धन लोगों को खाद्यान्न की बिक्री करने के लिए सहकारी समितियों ने कम कीमत वाली दुकानें खोली हैं, जहां पर कम कीमत पर गरीब परिवारों को जो है चीजें उपलब्ध हो जाती हैं। फिर हम एग्जाम्पल लेते हैं तमिलनाडु का, दक्षिण भारतीय राज्य का उदाहरण लें तो तमिलनाडु में चौरानवे प्रतिशत राशन की दुकानें किससे चल रही हैं? इन्हीं कॉर्पोरेटिव कमेटीज यानी कि सहकारी समितियों के माध्यम से चल रही हैं। मदर डेयरी का नाम आपने सुना होगा, जो दिल्ली के स्टूडेंट्स होंगे उनने तो जरूर ही सुना होगा। तो मदर डेयरी क्या है? ये एक दूध डेयरी है जो दिल्ली के उपभोक्ताओं को सरकार द्वारा निर्धारित नियंत्रित कीमतों पर दूध तथा सब्जियों को उपलब्ध करवाने का काम करती है। मदर डेयरी दिल्ली में कम से कम कीमत पर लोगों को दूध और सब्जी उपलब्ध करवा रही है। उसके बाद हम गुजरात की बात करें तो अमूल दूध का नाम तो सभी ने सुना होगा, क्योंकि अमूल दूध पूरे भारत में बिकता है। तो ये कहाँ है, इसकी सहकारी समिति कहाँ है? अमूल सहकारी समिति कहाँ है? गुजरात में है। और यहीं से श्वेत क्रांति चालू हुई थी, अगर आपको याद हो। श्वेत क्रांति की बात जब आती है तो पहला पॉइंट आता है कि गुजरात के आनंद जिले से अमूल दूध की शुरुआत हुई थी और यहीं से श्वेत क्रांति की शुरुआत हुई थी दूध उत्पादन में बढ़ावा देने के लिए। तो गुजरात में अमूल सहकारी समिति, अमूल कॉर्पोरेटिव कमेटीज का एक मुख्य उदाहरण जो उपभोक्ताओं को दूध तथा दुग्ध उत्पाद उपलब्ध करवाती है।
दूध और दुग्ध उत्पाद जैसे कि आपको दही मिल जाएगा, श्रीखंड मिल जाएगा, पनीर मिल जाएगा, चीज़ मिल जाएगा, बटर मिल जाएगा, ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं, छाछ मिल जाएगा। क्लियर है? तो कोऑपरेटिव कमेटी का क्या उद्देश्य होता है? खाद्य सुरक्षा के क्षेत्र में के साथ मिलके काम करती हैं। लोगों का एक समूह होता है जिसमें ये सरकार द्वारा नियंत्रित कीमतों के अनुसार ही कम से कम कीमत पर खाद्य पदार्थ उपलब्ध करवाने का काम करती हैं। हमने तमिलनाडु, दिल्ली और गुजरात तीन उदाहरण भी जाने और यही तीन एग्जाम्पल पुट करके आपको आंसर कंप्लीट कर देना है। ऑल राइट, क्लियर है? अब बता दो भैया, कोई डाउट हो, कोई समस्या हो, जल्दी से बता दो, चला जाए। चलिए, कोई डाउट हो तो कमेंट करके आपको बता देना है, हर एक सवाल का जवाब आपको कमेंट सेक्शन में दिया जाएगा। और जल्दी से नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस भी कर देना है ताकि जैसे ही नेक्स्ट वीडियो आता है, और नेक्स्ट वीडियो आने वाला है इस चैप्टर के 30 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का, तो जैसे ही वीडियो आएगा आप तुरंत उसको ज्वाइन कर लेंगे क्योंकि आपने नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर दिया है। तो अगर आप हमारे डेली के लाइव सेशन और रिकॉर्डेड सेशन से जुड़ना चाहते हैं, सारी चीज़ें उपलब्ध हैं मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर। Magnet Brains India का number one hundred percent free online education platform है। इसके अलावा अगर आप ई बुक्स और ई नोट्स भी चाहते हैं, उसकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां से आप अवेल कर सकते हैं। हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में अवेलेबल हैं। सीबीएसई बोर्ड के साथ साथ Delhi board, bihar board, UP board, mb board, Rajasthan board के सिलेबस को कवर कराया जाता है। काफ़ी सारे स्पेशल कोर्सेज हैं, वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। और इतने सारे कोर्सेस आपको एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ फुली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराए जाते हैं। मैग्नेट ब्रेन्स यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पर भी उपलब्ध है। आप हमें यहाँ भी फॉलो कर सकते हैं, यहाँ से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.